hello doston, स्वागत है आपका और हमारे यूट्यूब चैनल।
दोस्तों kaise ho doston, आज की इस video में हम लोग जानेंगे कि आप kisi Bhi Bank ka IFSC code kaise nikal sakte hain online. तो उसके लिए आपको क्या करना होगा दोस्तों, किस दोस्तों सॉरी kisi भी क्रोम ब्राउज़र में आपको चले जाना है। यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। चलिए मैं एक टाइप कर देता हूँ आपको। मेरे देखो जैसे स्टेट का नेम होता है, पहले स्टेट का नाम लगा देंगे, फिर जहाँ पे आपकी ब्रांच है, जैसे आपकी ब्रांच कोई भी होती है, ब्रांच है, उस ब्रांच की कौन सी सिटी में वो सिटी का नाम लगा देंगे। और उसके बाद जो बैंक का आप निकालना चाहते हैं, जैसे sbi का हो गया, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, और उसके बाद अपना ये, चलो मैं आपको पहले sbi का निकाल के दिखा देता हूँ। SBI IFSC code, इसे आप सर्च मारेंगे। यहाँ पे सबसे ऊपर देख सकते हैं State Bank of India Sadulpur branch IFSC code. मैंने एक सिटी का निक-, निकाला है और यहाँ पे जो सिटी का पोस्टल कोड होता है वो भी आपको दिखाई दे देगा। ये इसका सिटी का पोस्टल कोड है, डिस्ट्रिक्ट यानी इसका ज़िले का नाम, और जो सिटी का पोस्टल कोड है तैंतीस दस तेईस ये है और उसका नाम। उसके बाद यहाँ पे नीचे क्लिक करके भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे IFSC code है और यहाँ पे भी सिटी का नाम है, ब्रांच जिस सिटी में उसका नाम है। यहाँ से आप कॉपी भी कर सकते हैं, ठीक है। यानी ब्रांच क्या होती है दोस्तों, ब्रांच ये होती है जिस सिटी में आपकी बैंक है, यानी बड़ी बैंक है, ब्रांच है, उसी को ब्रांच कहते हैं। तो उसके बाद चलिए ये तो हो गया, ये तो हो गया इसका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का। चलिए दूसरी बैंक का किसी का निकाल के देखते हैं, पंजाब नेशनल का निकाल के देखते हैं। पीएनबी, ये पंजाब का शॉर्ट नेम है। IFSC code, code यहाँ पे सर्च मारेंगे। यहाँ पे आप पंजाब नेशनल का भी देख सकते हैं, सेम है सिटी का नाम, जिस सिटी में ब्रांच है उसके ज़िले का नाम है और उसके तहसील का, जैसे ये तहसील, ये जिस सिटी का मैंने लिखा है वो तहसील ही है। अगर छोटा गांव होता है, अब अगर आपकी बैंक दूसरी यानी सिटी में है, ज़िले में है, वहाँ पे ये ब्रांच रहती है, तो उस सिटी का ज़िले का नाम लिख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इसी तरीके से kisi Bhi Bank का पहले आपको अपना स्टेट का नाम लिखा है, लिखना है। जैसे आप यूपी से हैं, जैसे यूपी लिख दिया, उत्तर प्रदेश। उसके बाद जिस गांव में, जिस सिटी में आपकी बैंक है उस सिटी का नाम लिख देना है।
और उसके बाद बैंक का नाम लिख देना, IFSC code लिख देना, आपको नीचे पूरा डिटेल में आ जाएगा। तो इसी तरीके से आप निकाल सकते हैं दोस्तों kisi Bhi Bank का, इंडिया हो पाकिस्तान।